दिक्षित ज्वेलर्स जेवन देपनिवास बाइपास रोर बीसी एस शिमला देख को जेवडियों की तरह पांट रहे हैं नमस्कार भारती जन्ता पार्टी हिमाचर प्रदेश प्रदेश के मुख्य मंतरी द्वारा विधायकों को सांपनात और नागनात बोलना एक असब्वे भाषा का बात करना है चुने में विधायकों को इस तरह का संग्यान देना ठीक नहीं है उनकी दारा जो बयान दिया गया कि हिमाचर प्रदेश के 80% विधायकों के साथ है माननी है सुखु जी नाखिमल मुख्य मंतरी हैं वो प्रदेश के होम मनिस्टर भी है जिस व्यक्ति को यही समझ नहीं आया कि उनके विधायक एक होम मिनिस्टर होते वे उनके साथ है या नहीं है और वो अंतरात्मा की अबाद से राजसभा के लिए उन्होंने इस बात का ग्रोध किया कि भारी व्यक्ति हिमाचर प्रदेश में कांगर्स द्वारा राजसभा में भेजा जा रहा है और उनको हिमाचर का कोई अपना वरिष्ट नेता इस पाद के लिए उनको समझ नहीं आता उसी द्रिश्टी से उन्होंने राजसभा में उनके खिलाफ वोड डाला और हिमाचर प्रदेश में भारज जनता पार्टी का हिमाचर का सबूत हिमाचर का बेटा राजसभा चुन कि आज भी एक मुख्यवंत्री की गरीमा को ना देखा हुए आज भी यूअ कॉंग्रस और अनुसाई के धक्ष की तरह भेव कर रहे हैं मैं उन से निवेदन करता हूँ कि आप अपने यूआ कॉंगरस और अनुसाई की उस पुरानी सोच से भाफा और प्रदेश की चंता करें पहले उन्होंने अपने मित्रों को सरकार में स्थान दिया और आज जब उनकी कुर्सी उनको डगमगाती नजर आ रही है तो लोगों को विधायकों को अलग-अलग जगह में को कैबिनिट का दर्जा देना कहीं किसी को चेर्मन बनाना इस प्रलोबन से साथ जोडने का प्रयास हो रहा है और इस तरह से कर वो साथ जोडना चाह रहे हैं तो यह सरकार बहुत दिन तक नहीं चलने वाली आज आप पांच लोगों को कुर्सी सगर नवाज हो गये भी ही तो बीस लोगों का पिटारा और दूसरा हिमाचर प्रदेश वैसे ही बहुत क्राइसिस से गुजर रहा है करजा लेकर के लोगों की तनकाय दी जा रही हैं इस तरह का भरकम बोडो और चेर्मेनों को भरने से और आर्थिक बोज हिमाचर प्रदेश की जनता पर पड़ेगा हमारा मानना ये है कि मानने सुखु जी अपने कुनवे को अपने तरीके से संभालें और भाजबाबे इस बातकारों पना लगाएं कि भारती जनता पार्टी उनकी सरकार को डिस्टेबिलाइज कर रही है अपने गिरेबान में जहांकें और मैं फिर से कहता हूँ कि अपनी अनुसाहिय धक्षी और यूवर कॉंगर्स की धक्षी से भारा करके एक मुख्य मंतरी की तरह भेव करें हमें मालुम हुआ है कि चार पार्लेमेंटों से फिर से वहां के विधायकों को भी चेर्मेनी की कुर्सी दी जारी है सुनने में ये आया है कि स्पीकर को अब प्रोटोकॉल में पाइलेट अस्कॉर्ट दी जारी है और दो विधायक जो शिमला जिला को समझ रखते हैं उनके उपर नजर सरकारदरा गाड़ी जाए उस त्रिश्टी से उनको एक्स्ट्रा पुलिस स्क्योर्टी में रखा जा रहा है ताकि वो उनकी नजरों में रहे जब इस तरह का विश्वास विधायकों के बीच में ही है तो हिमाचल की जनता तो पहले ही बहुत त्रस्त है और आने वाले लोकसवा में चारों सीटे भारती जनता पार्टी जीतेगी और अगर सुखु में इतनी ताकत है कि वो बहुत पॉपलर लीडर है तो हमेरपूर से एक बार चुनाओ लोकसवा के लड़कर के देखें तो कि आने नजर आ जाएगा जहिन या भारत ब्यूरो रिपोर्ट सीटी चैनल शिम्ला